दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत, और इस समय देश में चल रहा है लोकतंत्र का सबसे बड़ा उत्सव यानी लोकसभा चुनाव। आजाद भारत के चुनावी सफर की शुरुआत उन्नीस सौ बावन से होती है, जब देश में पहला चुनाव लड़ा गया और इस लंबे चुनावी सफर में हर पीढ़ी ने अलग-अलग चुनावी रंग देखे हैं। इस चुनावी सफर के ढेरों किस्से कहानियां हैं और ऐसे ही कुछ चुनिंदा किस्से कहानियां मैं यानी Anant Bhatt आपको बताऊंगा। भारत एक ऐसा देश जो सभ्यता संस्कृति के हजारों रंग खुद में समेटे हुए है। चुनाव ऐसा मौका जब ये रंग दुनिया के सामने आ जाते हैं। हर उम्मीदवार की कोशिश होती है वो ज्यादा से ज्यादा वोटर्स तक अपनी बात पहुंचाए। इसीलिए चुनाव में प्रचार की अहम भूमिका रहती है। वोटर्स का ध्यान आकर्षित करने के लिए प्रत्याशी अलग-अलग तरीके से प्रचार करते हैं। चुनाव के एक ऐसे ही नायाब प्रचार के तरीके से जुड़ा हमारा आज का किस्सा है। तो सबसे पहले जान लीजिए कि किस चुनाव से जुड़ा है यह किस्सा। यह चुनावी किस्सा है उन्नीस सौ सड़सठ लोकसभा चुनाव का। इस कहानी के किरदार हैं भारतीय जनसंघ के उम्मीदवार रामगोपाल और यह कहानी जुड़ी है दिल्ली के चांदनी चौक लोकसभा क्षेत्र से। आपको बता दें कि चांदनी चौक लोकसभा क्षेत्र दूसरे आम चुनाव से पहले ही अस्तित्व में आया, यानी चांदनी चौक लोकसभा सीट के लिए पहली बार उन्नीस सौ सत्तावन के दूसरे लोकसभा चुनाव में वोटिंग हुई। अब ये देखिए, कहानी में से एक कहानी निकल आई। तो अब साइड स्टोरी से निकलकर अपनी मेन स्टोरी पर फिर से फोकस करते हैं। हाँ, तो हम बात कर रहे थे इस कहानी के मुख्य किरदार रामगोपाल जी की, जिन्हें जनसंघ ने चांदनी चौक से मैदान में उतारा था। अब वो जमाना हाईटेक तो था नहीं, लिहाजा प्रचार में जनसंपर्क की अहम भूमिका थी। रैलियों, सभाओं, डोर टू डोर कैंपेन का जोर था। अपने प्रचार को दूसरों से अलग करने के लिए रामगोपाल जी ने एक फॉर्मूला निकाला और यह फॉर्मूला था एक चुटकी नमक वाले प्रचार का। है ना कहानी में फिल्मी ट्विस्ट। हो सकता है आपको इस एक चुटकी नमक वाले प्रचार से एक चुटकी सिंदूर वाला फिल्मी डायलॉग ध्यान में आ जाए। याद कीजिए शाहरुख खान की फिल्म ओम शांति ओम। चलिए मेन स्टोरी में फिर से एंट्री मारते हैं। एक चुटकी नमक वाला यह प्रचार औरों से अलग था। रामगोपाल से रामगोपाल जी हाथ में लोटा लेकर चांदनी चौक के कूचों कटरों में निकलते थे। एक चुटकी नमक की आस में घर घर घूमते थे, घर के लोगों से बातचीत करते, अपना लोटा आगे कर देते, एक चुटकी नमक डालने की अपील करते और इसी दौरान वो लोगों से अपने पक्ष में वोट डालने की भी अपील करते। इस तरह वो अपने प्रचार में वोटर के साथ नमक वाला रिश्ता जोड़ लेते। आम वोटर्स ही नहीं, एक चुटकी नमक के लिए रामगोपाल जी ने विरोधियों के घरों पर भी दस्तक दी। तो एक चुटकी नमक वाला प्रचार तब काफी हिट हुआ और प्रचार के इस अलग तरीके ने पूरे चांदनी चौक में रामगोपाल जी की अलग पहचान बनाई। उन्नीस सौ सड़सठ के इस चुनाव में चांदनी चौक की सीट जनसंघ के खाते में गई। तो कुछ और ऐसे ही चुनावी किस्से हम आपके लिए लेकर आएंगे। अजब चुनाव की गजब कहानी जारी रहेगी।